यह उट सुप गई इसके से अफसे भी लोग वेलकम बैक टो अनेधर गेम पे वीडियो तो कहीं सारे चमल लोग दुपार से के लिए जा रहे हैं उनका जेट कब जा रहा है वो लेकर आना है तो इसको पकड़ने के लिए यहां पर मैं उनकी सीक्रेट बेस में आ गया बटार इधर ना बहुत जादा ख़तर है एक टाइप से कह सकते हो आप उसे पकड़ना इंपॉसिबला दो बंदों के लिए इसलिए रभी न अंदर जाने इसलिए वो ही से कंट्रोल कर पा रहा है अभी फिलार फ्रैंक्लिन को मैं यहीं पर छोड़ कर जा रहा हूं और इसको मैंने बोल दिया अगर टैर इसका बहुत नजर आता है तो सीधा मेरे को कॉल करियो और अगर कोई भी प्रोब्लम आती हो तो पहले यहां से भागियो फि अभी हम लोग यह काम कर पाएंगे तो चलू काय सबीना बिना किसी दरी के में अपनी बाइक को लेकर इस टैनल से बाहर निकल लेता हूं बाक यार एक तो यह जादा बढ़ी है ना कि बाहर जाने जाने में काफिस जदा टाइम लगने वाला है तो की काय सबीना फिलाल मैं काफी जदा आगे तक पहुझ गया हूं बटर अभी तक मुझे वो जो एक्जिट नजर नहीं आई पता नियार आकिरकार की जो टैनल है कितनी जादा लंबी है बटर एक शेकिन अपनी बाइक के सबसे पहले में को यहां पर पहले हैलमेट पहले हैं यहां पर सामने की तरफ इदरा तेरी आइसे कि दसी यहां पर निकल आए आज से बहुत बुरी तरा निकल आज से बहुत बुरी तरा गोलिया मारना शुरू कर दिया है और यह लोग भाग कर मेरे काफी जदा क्लोज आ रहे हैं के करके रुक जो तुम्हारी ऐसे की दसी अँग मेरे को पता निया इनका निशाना कैसे होने वाला है वो इनके पास वैपन कोंचे है फिलाल एक बंदे को मैंने डाउन कर था उसको मैंने फिनिश कर जाए एक एरा तेरी ऐसे की दसी निकले आँसे और वैसे जो गाड़ी है इनी अब पढ़ेगा सीधा आँख पर मारी है मैंने पीछे की तरफ में एक बंदा है तू आते री भैस के लागए निकले यहां से चलो अभी गाइस और इन्होंने मेरे पास सिलेंडर पर गोली मार दी ना तो यह जो जगह पूरी को परी ब्लास्ट हो जाएगी एक काम करता हू अगर वो दूर जाके ब्लास्ट होगा तो जाता बढ़िया रहेगा अभी फिलाल मेरे पर कोई डैमेज ना हो इसलिए मैं इसके पीछे चुप जाता हूँ भाई सब इन्होंने सिलेंडर मेरे पास तक कैसा पचाया तो चलो गाई सबीना फिलाल पीछे की तरफ में सिलेंड चुपके बैठा हुए बट यार वो नजर नहीं आरा मेरे साब से जो मैक्सिमुम बंदे थी ना वो तो मर गए है अभी जल्दी से मैं चलता हूँ सीधा पीछे की तरफ में अगर वो जिन्दा हुआ ना तो सीधा मैं मार दूँ हो कहां पर तीरी यासी की तरसी बाहर निकल याँ पर उसका मेरे को पता भी नी चलता हुए अब पतान यार यार यह लोग मेरे को मारने के लिए बैटे थे या फिर हमेशा इसी टाइप से कैम्पिंग करते हैं फिलाल लास टाइम जब मैं आ ताब तो यार इधर कोई भी नहीं था तो छी लोग पाइदन है अगर मैं किसी एक टैरिस को जिंदा रखता ना तो क्या पता मैं उसे कोई ना कोई पूस्ताच करी लेता तो इच्छे लोगाइस अभी ना कोई दिकत की बात नी जल्दी से मैं अपनी बाइक को लेकर निकल लेता हूं सीधा मिलिटरी बेस के लिए और वहां पर और देखते हैं कि मिलिटरि का आव को त हो सकता है कि हम》 और न इकर सकता है की हमे क्यों क्रेit को यहां पर अक्रला कर आपने गले बटार ने देंदेिया कोują यहां पर देख पह रहे हो अभी फिलाल मैं अपनी बाइक को लेकर पोचने वाला हूं मिलिटरी बेस बस मुझे आगी वाले कट से अंदर की तरफ में लेफ लेना है एक काम करता हूं सबसे पहले अपनी स्पीड कम कर लेता हूं वरना मैं को लगी रहा था कि मैं ठुकने वाल सबस्क्राइब करता हूं और अगर में पास वैपन्स पकड़े गए तो यहीं के यहीं गोली मार देंगे और इस टाइब की पागलपन थे अभी मैं बिल्कुल भी नहीं करने वाला हूं क्योंकि यह जो मिलिटरी करनल है यार यह बहुत ददा दिमाग वाला है इसका दिमाग पता नहीं कब कहां चल जाया कुछ नहीं वाल हूं अभी फिलाल इतने सारे सोल्जर्स इतनी पीछे रह और भार के तरफ में एक मिलिटरी करनल खड़ा हुआ है बट यह दूसरा मिलिटरी करनल है तो भी जल्दी से अंदर चलते हैं उस वाले करनल से बात करते हैं फिलाल यहां पर भी वो नहीं बैठा और यह सारे के सारे दो मिनट के लिए पीछे रहा हूं कि मैं तुमारे करनल को कुछ भी नहीं कहूंगा बिचारे मेरे वेपन से लेने के बाद भी मेरे से इतना ज़्यादा डर रहे हैं तो भी फिलाल गेरा मिलिटरी करनल और अंदर भी शिक्योरेटी है चलो कोई ने भी जल्दे से बात करते हैं देखते हैं क्या सीन है तो कि काईस अभी ना मेरी फ लोग पूरी के लोज से अंदर को बहुत तकड़ा ब्लास करने वाले थै और वह था प्रेजिडंस से बारे में ज्यादा कुछ पता भी नहीं है बट अपने साथ लेस्तर है तो शैसे वो कुछ न कुछ कर सकता है अभी फिलाल अगर यह काम नहीं हुआ तो मतलब अभी उसने चोड़ तो दिया है बट ट्रैवर को नहीं चोड़ा सबसे जादा इंपोर्टेंट है ट्रैवर को साहर निकलता हूं और फिलाल यहां पर मिलिटरी वाले काफी जदा खुश हो गया है क्योंकि इनका जो मैंने जट वापिस लाकर दिया है वो शैसे ना सिर्फो सिर्फ एक ही बना था बाक्यार सामने की तरफ में अरे अरे मैंने कुछ नहीं करा भाई यहां पर काफी सारे ब अपने वही वाली सीक्रेट जगा पर गया था जहां पर हमें लोग मैटरो में छुपकर बैठे होई थे तो भी जल्दी से यहां पर मैं लेस्ट रोग कोल लगाता हूं और वो देखू सामने की तरफ में जो जैट है शैसे वो वही वाला जैट है ज्योंकि मैंने मिलिटरी को दिया था अब देखने में तो वैसी लग रहा है इसकी बहुत सथा थी सेकंड्स में वह कहां तक पहुच गया अब पता नहीं है वही वाला या पिर दूसरा है क्या चोड़ो वह बात की बात है अभी जल्दी से यहां पर मैं लेस्ट रोग कोल लगाता हूं उससे पूछ से बात हो गी है और सभी मोंके पर लेस्ट ने फोन भी उठालिया पता नहीं क्यों आजके लिसका फोन जो है अब आपको बता होगा वो हैकर है लिसका नमबर ट्रेस कर रहा है इसलिए बार बार इन अपना बंद करके रखता है और यह कह रहा है कि यह ना भी एकलिप्स ता जाए जाहां पर ट्रैवर भी अपनी वगरा पाक करता है तो यहीं पर मैं अपनी वाली जो बाइक करता हूं कि आप बाद में इसकी जरौत पढ़ जाए वैसे गाड़ी तो च्छे इतनी बुरी भी नहीं कह सकते हैं बट यह कि इस पीड इतुनी कोई ज्यादा खास नहीं है ही जड़ी ज़ल्दी इहां पर काम करता हो घ्राइवर की हए ऊपनी ब्ले बाद में अच्छा कि एशल्प बी ज़ए लिए संदा जबर चलते हैं व्यादि तो चलो भी देखते हैं कि अब यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर फिलाल हमें लेस्टर कह रहा है कि इसकी एक फ्रेंड है काफी बढ़ी है करहा है और वह हमें टैर्स तक शायद पुचा सकती है क्योंकि लेस्टर कहा रहा है उससे जितना हो सकता था उसने कर लिया है अब क्या पता उस लड़की के पास कोई extra information हो तो भी जल्दी से लेस्टर से उसकी location लेते हैं तुछ लोगाइस अभी ना फिलाल लेस्टर कहा रहा है कि तुम उसके पास जाओ और मिलकर आओ अगर तुम जल्दी से आपर हम लोग लिफ्ट में बैठते हैं और चलते हैं सीधा नीचे तुछ लोगाइस अभी ना फिलाल लिफ्ट में बैठकर मैं आच चुका हूँ सीधा एक्लिप्स टावर के ग्राउंड फ्लोर पर तो अभी जल्दी से चलते है गिराज में और अपनी गाड़ कार लेकर वहां पर जा रहा हूं कि कार मेरे सबसे ज्यादा बैठ रहेगी और यह जो कार मेरे को लगती भी बहुत ज्यादा बढ़िया है तो भी बीना किसी दीरी के निकल लेते हैं सीधा उस जगह पर पहुचने वाला हूं जो लोकेशन मुझे लेस्टर ने दी जहां पर जो रेलवे ट्रैक है उदर फ्लाइ और के नीचे हो गया तो चलो ठीक है यहां से मुझे लेफ्ट लेना है फिलाल राइट में भी एक रास्ता है बट मिंको इधर नहीं जाना लेफ्ट की तरफ में रेलवे ट्रैक होगा अब ऐसा ना मेरे को उसने बोला तो है फिलाल चलते हैं और देखते हैं अभी क्या सीन है वो लड़की इस ट्रक के अंदर है या वैसे होगी या सीधी सी बाता लेसर ने उससे कॉल पर बात कर लिए तो भी ना जल्दी से लेसर को मैं कॉल करके बोल देता हूं कि उसको बोल दे कि हम लोग उसके ट्रक के बाहर आ चुकी ह तो चलो गाईस फाइनली पूरी के पूरी के पूरी आधे घंटे बाद इस लड़की ने अपनी डिसर्च कम्प्लीट कर लिया है और गाईस यह कह रहे है कि लॉस एंटोस के अंदर एक वैन है जो कि बे मतलब पूरी के पूरी शहर में राउंड लगा जा रही है और उस व कर डिवाइस उस वैन के अंदर लगा होगा ऐसा यह लड़की कह रही है बाकि डिवाइस मेरे को नहीं पता मैं पूरी की पूरी वैन लेकर आ जांगा और बाकि ट्रैवर को बचाने के लिए कर नहीं पड़ेगा तो चलो गाईस अभी ना फिलाल यहां पर हम दोने उस चु आते हैं और सीधा निकल लेते हैं लेसर की फैक्टरी के लिए बाकिया अगर मैं रोट से जांगा ना तो वो मेरे को उल्टा पड़ जाएगा एक काम करता हूँ अपनी गाडी को नहीं यहां पर एकदम अराम से राइट मोड़ना है और यह आगी लेसर की फैक्टरी तो भी ऋपर देखकर आते हैं लेसर का लेपटोब रहा हुआ है या फिन नहीं कि लेसर का में लेपटोब रखा वाकिया राक्तूर्त की लेसर के नहीं बकास के लेट करते हैं और देखते हैं एकड़ item है क舞 की डाईक मेरे को उस गाड़ी की एकदम exact location दे दिया है जिसमें से हमें वो device चुरा कर लाना है और वैसे भी मैं उसके अंदर से device नी चुरा कर लाँगा और मैं पूरी की पूरी वो गाड़ी चुरा कर लाँगा क्योंकि यार अपने पास इना time नहीं है बाग यार अभी में पास weapons भी नहीं है क्योंकि यार सारे के सारे weapons तो military वालोंने ले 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 थे अभी मैं सोच रहूँ यार अभी weapons लेने जाओंगा तो time waste होगा क्योंकि यार एमिनेशन की shop यहाँ पर कहीं पास में है अभी फिलाल एक काम करता हूँ कोई बंदा बंदा होगा ना उसको मारता हूँ क्या पता उसके पास कोई pistol वगएरा तो निकाली जाए फिलाल इस तरफ में गैंक्स वगएरा रहते ही नहीं यहाँ पर सारे का सारे worker लोग ही रहते हैं यानि कि उसकी van चुराने आ रहे है या फिर उसका पीछा कर रहे है क्योंकि अगर उसको शक हो गया ना तो हो सकता है या तो वो अपनी van को destroy कर देगा या फिर जो सारका सारा data है ना वो clear कर देगा क्योंकि या terrorist लोग बहुत जादा खतरनाक होते हैं तो भी जल्दी से मैं उसके पास चलता हूँ बाक्यार मेरे को से अपने उपर बिल्कुल भी शक नहीं होने देना है तुछे लोग आइस अभी ना फिलाल में अपनी गाड़ी को बहुत ज़दा तेज भगाते बगाते उसी जगापर पोचने वाला हूँ जहाँ पर उस बंदे की वैन जा रही है बाक्यार इस तरफ में तो मेरे को कोई भी वैन नजार नहीं आ रही यहाँ पर सारी के सारी SUV है शैसी जो आगे वाला मिनिट रख है न उस वो लड़की इसी को वैन बोल रही थी बैसे यसे वैन भी गह सकते हैं बाक्यार इसको मेरे उपर शक नहीं होना चाहिए इसलिए काम करता हूँ अपनी गाड़ी को ना मैं इससे आगे ले चलता हूँ क्योंकि अकर मैं इसका पीछा करूँगा न तो इससे हमारे उपर शक हो जाएगा बट मैं अपनी गाड़ी अगर इससे आगे चला हूगा तो इसको मेरे सबसे बिल्कुल भी शक नहीं होगा तो काइज अबीना फिलाल मैं इतनी गाड़ी को लेकरना काफी जदा आगे आगे होगा। क्योंकि यार मिरे पास वेपन्स निहीं है और अभीना वैपन्स होना बहुत ज़ता जरूरी है फिलाल यहाँ पर ने एक Lost Gang का बंदा कड़ा हुआ है और यह एक छोटा सा रेस्टोरेंट है जहाँ पर Lost Gang के बंदे हमेशा होते हैं तो इसकी बैसक एक इसके मुक्ता मारता हूँ इसके बास पिस्टल जरूर होगी तो इसके एक बारी मैं भड़ देता हूँ क्या पता मेरे को एक नेक पिस्टल इससे जरूर मिल जाए तो चलो काई जबीना फिलाल यहाँ पर मेरे को इस बंदे से पिस्टल तो मिल चुकी है और वो जो वैन है मेरे साबसे काफी जदा आगे चली गई होगी अब यहाँ पर लॉस्ट गाएं के बंदों के ना कुछ बाइक कड़ी हूँ है जल्दी से इनी की बाइक लेकर मैं निकलता हूँ वैसे और बाइक तो काफी जदा बढ़ी है अब ही मैं दुबार से पोच चुका हूँ सीदा उस वैन के पास और यहाँ पर यहरा बंदा भी फटवट से अपनी पिस्टल मैंने बाहर निकाली और सीदा इसके मत्थे पे बढ़ा दी निकल तेरी ऐसे की तैसी यहाँ पर पढ़गी ने इसके पर तो भी जल्दी से अपनी गाड़ी को यहां से मैं लेफ्ट मोड़ता हूं और अभी सीदा अंदर की तरफ में एंटर करवा देते हैं बागी तर आप लोग यहां पर देखी पार है कि वैन मुझने में कितना टाइम लगा रही है तो आप लोग को अंदाजा होगा कि जो फैक्टरी से बाहर आ चुकी है और इसको हमने पहली बिता जा था कि हम लोग वहां पर पहुंचने वाले हैं तो यहां पर अभी फिलाल यह भी ढूंड रहे है कि आखिरकार वो डिवाइस कहां पर है और यह देखो बाई चाक को इसके बास हमेशा रहता है और यहां पर अपने पास वैपन्स होना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि हर जगाए और वैपन्स का बहुत ज़्यादा यूज होता है अभी फिलाल सामने की तरफ में गाड़ी तो काफी ज़दा बढ़िया नजर आ रही है और उस ताइम पर मिर पास कोई कार भी है तो सर सर बढ़िया गई थी बाइक में पर अपनी होजाएगी वह शहसे कुछ इस टाइप की बाइक मैंने उस जगह पर देखी थी अभी फिलाल यह इतनी जादा बढ़िया नियार इसकी लुक लुक अच्छी है वस देखने में मेरे को तुनी लगते कि जो बाइक है उतनी ज्याद चेह बढ़िया बागया बागया उन्दर के तरफ में पर ट्रेणिंग चले और यहां पर बंदी ट्रेणिंग करने आथा चलो काईज आज आज हमभी वह ट्रेनिंग करता है जब तक तक उसका कॉल नहीं आता चलो इस अब आपना मैच यहां पर स्टार्ट हो चुका है वैसे मैच नहीं यह अपनी एक टाइप सा प्रैक्टिस बोल सकते हो बाक्यार यह तो पीछे की तरफ में तो थोड़ी बहुत दिक्कत होगी चलो कोई नहीं अपना थोड़ा बहुत यहां पर इम इंप्रूफ कर लेता है बैठे बैठे चलो काई अब यहां पर में इसका कोल आ चुका है और उसने में अब जल्दी से आने के लिए बोल दिया तो इस ताइम पर नगाए सामने की तरफ में एक सोड़ा काया सोड़ा में तो बी जल्दी से नहीं आपर सोड़ा पीते हैं और फट़फट चेकाई अब इम अपनी ब बाइक तो मैंने पीछे गिरा दीती ने शाहसे बतानी यहां पर बाइक किसने खड़ी गरी खैर चोड़ो जो भी है अभी जल्दी से में वापिस जलता हूं स्रीथा उस लड़की के बासे काम करता हूं वापिस जाने के जरुत नहीं है कॉल पही बात कर लेता हूं पूसते जो काम है ना मेरे सापसे मुश्किल भी हो सकता है क्योंकि वह लड़की कह दिए कि अगर वहां पर है तो काफिस जदा सेक्योरिटी होगी बेटार दिक्कत की बात पता है मेरे को क्या लग रही है कि आपको याद होगा कि अभी हम लोग लास्ट टाइम भी उस जगह से एक को पकड़ कर लाए थे बट आज वहां पर उसी आयलेंड पर टैरिस का है कर अभी ना मेरे को बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना अभी जल्दी से ना मैं अपनी बाइक को लेकर निकल लेता हूं सीदा उसी जगह पर उसी जगह पर पहुंच जहां पर वहां पर जाने इन सब चीज में दिखेगा भी नी जल्दी से अपनी बाइक को यहां पर लेकर चलता हूं क्योंकि गाइस अरभी ना वहां पर पहुंचने का यही रास्ता जल्दी से जल्दी वाग एक पैदल जाओंगा तो फाल्तू में टाइम वेस्ट होगा तो चले और अभी जल्दी स अरभी जल्दी से मैं चलता हूं आगी की तरफ में कौन सा अईलेंट था जाओंगा तो उनको शायद मैं पीछे से धपागर दूँष्ट आईलेंट तो यही है अभी ना जल्दी से मैं अपनी जेट्स की को यही पर रखता हूं बास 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 जादा नीचे मज़ण वाप पहर ही फिसल गया तो कि अभी ना फिलाल मैं पानी के थोड़ा बहुत ऊपर आकर खड़ा हो चुका हूँ और अभी अभी न मिरको अस लड़की का कोला है था और गाई सार वो कहरे कि जिस बंदे को में वहां से पकड़ कर लाना है ना यानि जो यहां पर हैकर है उसका नाम है यहां पर इतनी सिक्योरिटी थी बट मैंने एक गलती कर दी कहीं ऐसा ना हो कि वो जो हैकर है ना भाग जाए जैसे पहले भाग था वह बंदा नहीं है वह बंदा यार सची में एकदम ही शरीफ था और उसका तो है मुझ भी तोड़ दिया था हमने तो भी जल्दी से एक बा नहीं मतलब शोपड़ी है इसमें पूरा ब्लास लेकिने उवाप만 अजने नहीं मैं चलब दोड़ा नहीं retro ऑए रहा तो फिलाल एक काम करता के स्नाइब और यह रड़ा दूसरा तूउUS लाओ रही आजनान ना इसमी का लग झालए इनका भी मुह तोड़ते हैं तो फिलाल बहुत साही मेरी क्लोज आ गए थे अच्छा हो कि साइट आइम पर मैंने अपनी स्नाइपर हटा दी बागी जल्दी से हाँ पर मैं राइट साइट से चलता हूं इनको मारने के लिए यार एक सिकिन यहाँ पर भी एक बंदा है अच्छ जितने भी थे ना मैंने अल्मॉस सभी को मार दी लाइब सामने की तरफ से एक और आगी ही चल भे तू भी निकाल यहां से तो चलो गाई जब यह बंदा है जो इनका हैंकर एक तो अब इसका पहले तो मू तो निकल लेंग तो देख भई अगर तुने कोई भी चला की करी न तो ये गोली सिधा तेरी आंक में जाएगी, ठीक है, तो चल अब चुपचाप मेरे पीछे-पीछे आजा, और गाईसर यही है वो बंदा जिसकी location हमने detect करी थी, और इसी का नाम है AV, भाग कर आ रहा है नहीं आ रहा, चुपचाप भाग करा, अभी जल्दी से हम लोग यहां बैट थे अपनी बोट में और फटाफट से निकल लेते हैं सीधा इसको लेकर उस लड़की ने एक location दिया है, वहां पर में इसे लेकर पोचना है, और वो शैसे ना वहां पर पोच गिया है, अब वह भी काफिता दिमाग वाली है कि इसके ऐसे टैरिस दोस्त ना हो जो कि इ तो यह काम करता हूँ अपनी जेट स्की में जल्दी से लूगा, क्योंकि आर इस बोट से जाने में तो काफी ज़दा टाइम लग जाएगा, और वैसे अगर मैं बाइक से जाओंगा तो ज्यादा बढ़िया रहेगा, बढ़ जिस जगा पर मिर कुछ जाना है ना, वहां पर जो एक्टिंग करेगा ना, मतलब जान मुझके मिर को ऐसा लग रहा है, क्योंकि जब इसने देखा था ना, मैं आरहों तो बहुत तेज भागने जा रहा था, वह तो बहुत तो बहुत जली पहुत जाएंगे, वरना बाइक से जाएंगे, तो इतने बड़े-बड़े माउं इतनी जादा प्यारी रिवर, तो भी जल्दी से मैं थोड़ा सा ओर आके चलता हूं, और आगी की तरफ में तो ओर भी जादा बड़ी हैं, तो भी जल्दी से यहाँ पर मैं अपनी जैट स्की को ऊपर चड़ाता हूं, ओ भाई, क्या मसलुक आ रही है, और फिलाल इधर ना काफी जादा बड़िया, और काफी जादा बड़ा तो नहीं कह सकते है, छोटा ही है, एक वाटरफॉल है, बड़ काफी जदा अच्छा लग रहा है, तो भी वाटरफॉल के नीचे से तो हम लोग जानी पाएंगे, तो एक काम करता हूं, यहां से मैं अपनी जैट स्की को ल काफी जादा बड़िया गाड़ी नजर आ रही है, तो भी जल्दी से मैं अपनी जैट स्की को वहां तक लेकर चलता हूं, और यह जमीन पर भी आगी, क्या यार कितनी सही है, तो भी जल्दी से यहां पर इस वाले ट्रक के, इसे मॉंस्टर ट्रक नहीं कह रहा, यहां पर य कि काफी न फिलाल यहां पर बंदों के खेत खराब करता करता है, एक शौट कट बारने के चक्कर में मैं उसी जगह पर पहुचने वाला हूं, जहां पर उस लड़की ने मेरे को मिलने के लिए बुलाया था, तो चल यार कोई ने भी फड़वर्स अपनी गाड़ी को यहां स इसका क्या करना चाहिए, बाकि बंदा तो बहुत जदा खतर ना है, एक अराम अराम से ठीक है, कोई भी चला की नहीं, जल्दी से आगे, अभी देखते हैं क्या सीना, फिलाल वो लड़की है यहां पर पेज हम से पहले इस जगह पर पहुच गे थी, और इसलिए इसने हमें इस जगह पर आने के लिए बोला, बाकी तो यहां पर आप लोग देख पारे हो, इस बंदी को हमने इसके हवाले कर दिया है, बाकी ज़्याय का काम है, यह खुद करेगी, इसको टॉर्चर करके, तो चले यार कोई नहीं, अभी फटरवर्ट से हम लोग भी यहां से निकल ल आ रहा है, क्योंकि आपने देखा था, लेस्टर ने काफी ज़दा बियर्पी रखिया है, और इसका दिमाग यार बिलकुल भी नहीं चल रहा है, तो चलो काईस, फाइनली मैं अपनी गाड़ी लेकर पोच चुक हूँ, सीधा लोस टेंटोस, अभी फिलाल मैं जाने वाला अधिलिप्स टावर याने लेस्टर के बास, बट अभी अभी ना बीच रास्ते मुझे पेज का कोल आया, और गाईस सार वो कहरें कि जिस टैरिस्ट हैकर को हमने पकड़ा दाना, उसको मार मार के सारे सारे सीक्रिट्स बता कर वाली है, और गाईस सारे बढ़ा बादा प्ल चुरा लिया हमने, तो फिर हम कुछ कर सकते हैं, अदर्वाइस तो यार फिर बचाना मुश्किल है, अब यार देखो, प्रेजिडेंट के पास भी काफी ज़्यादा मिलिटरी वालो की सिक्यरिटी होगी, बट इस टाइम प्रेजिडेंट को खत्रा है ही नहीं, इस टाइम पूरी की पूरी उस जगा को, क्योंकि उनका मेन प्लैन है वहाँ पर बॉम प्लांट करना, अगर वहां के वो सारे के सारे CCTV बंद कर देंगे न, तो फिर वो लोग कभी भी आके बॉम प्लांट कर देंगे हो, किसी को मालूम नहीं पड़ेगा, और अगर हमने उनका सरवर च जिगार्ड उस नहीं करवाया है, तो अभी जल्दी से हम लोग यहाँ पर इस वैन को मोड़ते हैं, और वैसे वो जो जगह है न, यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, थोड़ा पास में है, अभी फटावर से वहाँ पर चलते हैं, और देखते हैं क्या सीन है, अभी मेरे स आपसे वहाँ पर थोड़ी बहुत टैरिस की सिक्योरिटी भी होगी, तो मुझे हो सकता है उसे भी मारना पड़े, यार फ्रैंक्लिन भी अपना पर पर परिशानी में है, सोच रहा था कि फ्रैंक्लिन को भी साथ में ले हूँ, बढ़ चलो अभी कोई नहीं, अगर अभी ल क्योंकि उस लड़की ने मेरे को यहीं लोकेशन दिया है, बाग यार इस तरफ में तो मेरे को कुल भी टैरिस्ट नजर नहीं आ रहा है, एक काम करता हूँ अपनी वैन को अंदर की तरफ में तो काफी सारे टैरिस्ट हैं, और एक टैरिस्ट उपर खड़ा हुआ है, अपनी मैं बहुत ज़्यादा समल समल के इन लोक से फाइट लेने वाला हूँ, मेरी वैन मत पोड़ देना वैन में बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट समान है, फिलाल उपर की तरफ से भी काफी सारे बंदे आ गए, एक सटिंड गाइस, अभी पीछे की तरफ में निकलता हूँ, बहुत ही ज़्यादा गलब सीन होगा, पीछे काफी सारे टैरिस्ट हैं, इन लोको मेरे उपर शक हो गया, अभी जल्दी से वो जो वैन है मेरे को उसका जुगार करना ही भड़ेगा, अभी फिलाल उसी जगापर में पीछे वाले रास्ते से आ गया, और यहाँ पर एक टैर सारे वैपन से ले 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 थे, वरने आर अपने को बहुत ज़्यादा दिक्कत आती, सही टाइम पर उस तरफ से भी टैरिस्ट आ गया, यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा गलस सी नुरक है, एक सिकिन, एक सिकिन, और यहाँ पर मैं क्या करूँ, उधर से ओ टैरिस्टों नही अब यार देखो, मेरे को ज़्यादा इदर ब्लास्त नहीं करने है, क्योंकि इन में से कहीं पर एक वैन खड़ी है, जिसके अंदर वह सारा का सारा डेटा है, जो कि मेरे को ले कर जाना है, अब पीछे की तरफ में जो टैरिस्ट है, इनको भी मारता हूँ, बहुत मेरे बंदे बचे हैं निकले आसे, चलो भाई नहीं नहीं अभी तो आगे जाने लायक बिल्कुल भी नहीं है, यह तो ऐसा लग रहा है, गोलिया मार मार के पुरी दिवारी की रादेंगे, तो गाइस अभी ना फिलाल मेरे को एसा लगड़ा कि मेरे पास सिर्फ सिर्फ सिर एक एक बंदे के नहीं पचास पचास गोलिया सिर्फ हैड़ पी मालूगा, इकर तीरी ऐसे की दस्री निकले आसे, पुरा मुई तो डालूगा, पर दुबारा मत उठी हो इस चीज के बाद, तो चलो भी फिलाल मेरे साबसे सारे बंदे मर चुके, इसका हाथ अकड़ गया, निकले यहां से, तो चलो भी फिलाल धीरे से आगे चलो, यहांपर अभी बंदे है, इसके पड़ी ही निकले इना से, अब सामने वाले के हैडशोट पड़ा है, फिर भी से कुछ निगो, तीरी वैसकी निकले यहां से, अब सिधार चेस्ट पर मारा है, और उपर वाला भी इसलिए वो मर गया तो जबी ना यहां पर इनकी वैन खड़ी है मिरको सबसे वहले यह देखना है तो चलो अभी फिलाल यहां पर इनकी वैन तो खड़ी हुए है बट अभी भी किसी ने गोलियां तो मारी है बट कहां से मारी कुछ नहीं पता एक बार यह न चुप चाप में इसने अभी गोली चला दी अगर बाद में चलाता तो गडबर जाती और एक बंदा यहां पर इसके पड़ी नहीं है अब लेकिन इसको मैं नहीं चोड़ूँगा बिल्कुल भी चोड़ूँगा पीछे-पीछे-पीछे निकल यहां से बाई-बाई तो चलो अभी फिलाले और भाई बहार भी बंदें कितने ओबे एक सिकिंड यार अभी मेरे को निलगता कि यह लोग खता होने वाले हैं छोड़ो इन सबको अभी फटा-फटाफट से गाइस मैं अपनी वैन में बैटता हूं जल्दी से अपनी वैन को आगे लेकर चलते हैं वैन की भी आलत काफी खराब हो गई है कम से कम मेरे को इदर लग रहा है से मैंने सो टैरिस तो मारे हैं इतनी ज्यादा सेक्यूरिटी थी तो यहां पर वैक कसम से मरते मरते बचाओं अभी फिलाल अपनी वैन भी इदर अटक चुकी है एक सिकेंड यार मेरे को ना वाली गाड़ी उधर करनी पड है मुँपे सबने खपड़ा रपेट रखा है फिलाल इसकी शकल भी मेरे को नहीं नजर आ रही यार यह वह अले टैरिस नहीं था जिनसे अपनी फाइट चल लिए यह सारे अलग टैरिस्ट है और जहां पर मैं शाह से पहले अटक करने गा था ना उनकी ब्राउन ड्रेस थी या पता नहीं यार क्या सीन है कितने टैरिस्ट हो चुके है तो चलो भाई अभी फिलाल मैं भी अपनी वैन लेकर इधर आ गया हूँ जल्दी से अपनी वैन का डाटा उस मितलब कि उसकी वैन का डाटा अपनी वैन का भी गेट खोल दिया है और यहां पर जो इनकी वैन थी complete हो चुका है तो चलो गाई अभी ना फिलाल यहांपर सब कुछ हो चुका है जल्दी से मैं अपनी वैन में बैठता हूँ और फटा फट से ने अपनी वैन को लेकर निकल लेते सीधा उस जगा के लिए बाग यार अभी ना फिलाल यहांपर सब कुछ सीधा बढ़िया हो चु चलो गाई फाइनली मैं अपनी वैन को एकड़ शॉटक रास्ते से बगाता बगाता लेस्टर की फैक्टरी पर पहुचने वाला हूँ और देखते हैं यहांपर पहुची है कि नहीं पहुची वैसे उसने बोला था कि वह यहांपर पहुच चुकी है अब देखते हमें आग अब हमें सब कुस मालूम पढ़ जाएगा और टैरिस से डरने की कोई भी बात नहीं है तो कैसे को भी ना फिलाल पेज सर्वर डेटर ड्राइव तो यहां से लेकर जा चुकि है और उसको गई वह काफे जाता देर होगी अब पता नियार पोसके इंदर क्या रिसर्च कर रह वह भी हमारे पास जाइव आ चुकिए यानि कि वह लोग डियक्टिवेट नहीं कर पाएंगे और शीची टीवी डियक्टिवेट नहीं करेंगे और बोंब प्लांट करेंगे तो सबको नजारी आ जाएगा बाकिए जल्दी से बात करता हूं आकिरकार वह क्या कर रही है तो उनकी जो कोड रिकॉर्डिंग है और उनका प्लान है कि वह लोग डारेक्ली आ रहे हैं और बोंब ब्लास कर देंगे तो अभी ना कुछ भी करकर हमें उन्हें बीच रास्ते में रोक नहीं पड़ेगा वरना आस तो सीन खराब हो जाएगा और सारे के सारे बंदे मारे लोग अब भी उनकी करेंट लोकेशन कहां पर है तो यह कह रहे है कि वो लोग बस माउंट शिलार के पास से जाने वाले हैं बस इतना ही सुनाई दिया है और अभी कुछ भी नहीं वालू हूं उनके बारे में तो अभी ना फटा फट्ट अपनी गाड़ी को बहुत जाता ब माउंट शिलार के पास पहुँच चुका हूं अब रस्ता यहां से भी है बट मैं माउंट शिलार इसलिए हैं क्योंकि मैं फ्रैंक्लिन को अपने साथ ले जाने वाला हूं क्या पता है फ्रैंक्लिन कुछ नहीं बाइक देगा अभी जल्दी से लिए उसको मैंने कॉल करके बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट का मैं बेटा सारे के सारे ब्लास हो गए तो मेरे साब से यही वाली बाइक लेकर यहां से निकलता हूं अभी मेरे सबसे बस फ्रैंक्लिन बाहर आ जाए एक और और कोल लगा यहां से लेट कर देग जाए ना फिलाल मुझे फ्रैंकलिन का कॉल आ एक ताहूं के उन्हार के बाहर नहीं आ सकता क्योंकि वहां पर काफी ज़्छाथा सिक्योरिटी है और जिखो इन सिक्योरिटी वाले को तो मैं पहले भी मार कर गया था पता नहीं यार यह और टैरीरिस निदर कहा से आ गया ए जोड़ो जूब याभी जल्दी से नहीं वहां पर चलता हूं और अभी जितने ही बंदे नहीं सब को मारने वाला हूं मैंने फ्रैंक्लिंग को बोल दिया कि वहां से बस बाहर निकल जा अभी कुछ ना कुछ तो देख्यार करने ही पड़ेगा अभी फिलाल सामने की तरफ में ब्हुत बनाई दिया है मार मार किसी को मार चोड़े हो भाई पीछे भी बंदे है तो चलो भाई फ्रैंक्लिंग साइटाइम पर भाहर निकल गा दोनों को मारना है पीछे भी दो तीन बंदे है विफटाफ़ट से गाईज आर यहां पर इनको डाउन करता हूं चल बेटा व भी कॉन की गाड़ी ले चाही है कांगर बाइक पर टालने वाला हूं अब यहां पर चोगी और लग को बचा लिया और कोई दिक्कत भी जल्दी संबने चलते हैं जिस रास्ते से वह लोग जाने वाले हैं तो छलो गाएस अब आपनी बाइक को बो साथ में वैसे बैक भगाने वाला हूँ अभी फट फट से हम लोग यहां से सीधा निकल लेते हैं अब है देखो हमें ना यहां पर कोई छुपने की जगा ढूननी पड़ेगी जहां से हम लोग न एक दम चुप चाप छुप कर बैट जाएं और वो लोग आए तो हम लोग उन्हें धंग से देख हैं यहां पर देख पारें और फिलाल एक ट्रक तो गया कि तर्स में मतलब यह मिलीटरी की ड्रस नहीं है यह कि सी सिक्यूरेटी की ड्रस था कि बाकि लोग को शिक्राइब और इनका मू तोड़ना है बाकियार इनको मारना इतना ज़्सान नहीं लग रहा क्यूंकि यह जो कि आप लोग यहां पर सामने की तरफ में देख पारे हो दो गाड़ी है ना कुछ जादा ही आगे चलिया है जिसके उपर सारी की सारी फोर्स बैठी हुई है और पीछे की तरफ में एक ट्रक है तो मैं काम करता हूँ ना गाइस यह जो ट्रक वाला बंद है ना अभी फिलाल इस ट्रक वाले को तो हमारे ओपर बिल्कुल भी शुक नहीं है जल्दी से काम करता हूँ यहां पर अपनी गाड़ी इसका आगे रोकता हूँ पर फटा-फट से ना इसका मुह तोड़ता हूँ बदा इसकी भैंस की तो चलो अभी ना फिलाल यहां पर हमने इसका काम हैं बहुत सदा मुश्किल था अभी ना फटा-फट से यहां पर मैं लेस्टर और उसको मतलब पेज को कोल करके बता देता हूँ कि सारा काम कंप्लीट हो चुका है तो इसी के अंदर है बटार अभी ऐसा जरूरी नहीं है क्या पता उन्होंने अपनी बाकी दो गाड़ि है कि जो बाकी दो गाड़ियां भी कितना ज्यादा दूर गई है मेरे साब से ज्यादा दूर तो नहीं गई होंगी अभी फिलाल यहां पर हमें सबसे बहले तो एक गाड़ी चाही है और दूसरी वाली गाड़ी अभी फिलाल यहीं पर है तो बीना जो लो सेंटोस की तरफ म चुल आए चले जाए अभी फिलाल सामने से गाड़ी हो रहा है रुग जा रुग जा रुग जा रुग जा तीरी भैस्क टांग इसने टककर एक गणजा पिटेगा बहुत बुरी तरह पिटेगा गणजा इसका मत्था बोड़ दूगा मैं तेरी भैसकी भार निकल यहां पर इतने जदा इंपोर्टेंट हम लोग काम कर रहे हैं इसको समझ नहीं निकले हैं से तो मरेगा बे मतलब मरेगा और राम से रहा हूं ब्रेक मार तो इसने ब्रेक नहीं मारी और अभी इस वड़ावट से मैं निकल लेता हूं सीधा उस जगह के लिए और फ्रैंक्लिन इस वाले ट्रक का ध्यान रखेगा तो चलो वाई अभी फिलाल वह अलग जो ट्रक है हाइवे की तरफ में गया है और दूसरा वह ट्रक भी का इस हाइवे पर जा चुका है यार इस टाइम तो बहुत जदा बड़ी गड़बड हो गिया अभी दोनों के दोनों ट्रक हाइवे पर जा यानि कि लो सेंटोस के लिए निकल रहे हैं और वहाँ पर जाके कहीं ब्लास ना कर दें तो काई सभी ना फिलाल यहां पर मैं लो सेंटोस तो पहुचने वाला हूँ अभी लेकिन यार जो गाड़ी है वो काफी जदा आ गया है मेरे को पता है क्या लग रहे है कि गाड़ी के अंदर ही वो मैं और ये लोग ना सीधा उस जगा के बाहर ले जाकर अपनी गाड़ी ब्लास कर देंगे वो फट जाओ यार उस गाड़ी को मेरे को रोकना ही रोकना है 3,2,1 यार कितनी जाओता तेज़ी नि चला रहा है वो मेरी 170 km कम पड़ रहे तेरी भैंस की अब रुखे गये बहुत तेजी में थे ना चल तेरी भार निकल अभी फिलाल इसका जो टैंक है वो तो मैंने ले लिया है और गाहिसार एक काम करता हूं यह जो टैंक है ना इसके अंदर मेरे को 100% लग रहा है कोई ने कोई बॉम जरूर होगा इसलिए यह जो बॉम्ब है यह फटे उससे पहले इसको किसी एकदम ओपन फिल्ड में ले जाकर खड़ा कर देता हूं अगर यह वहाँ पर फट जाएगा ना तो ज्यादा बड़ा ब्लास नहीं होगा तो भी जल्दी से इसको मैं यहां पर साइड में मोडता हूं मेरे को पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि इसके अंदर ब इससलिस के उपर मैं बॉं बाल देता हूं ताकि मैं यहां डू से निकलते हैं दूसरी गाडि मैं देखते हूं कहां पर है तो अभी फिलाल एक गाडी तो यहां पर और दूसरी गाडि अभी उप्सी वाली सिटी में घूमे जा रही है कोई वह ऐसा ना करे कि ट्रक के पास ट्रक यहां पर है और वो फ्रेंक्लिंग को मारके ट्रक ना चीन ले जलो का ऐसा भी ना फिलाल जो मैंने गाड़ी के अंदर बॉम लगाया थे जल्दी से मैं उसको ब्लास्ट कर देता हूं बाइस साब क्या ब्लास्ट हो है यहां पर कुछ जादा ही खतरनाक था मतलों से मेरे को यहां से निकलना है क्योंकि अभी बहुत जदा गलस सीन हो चुका है अभी दूसरी गाड़ी को भी पकड़कर मुझे ब्लास्ट करना पड़ेगा तुछे लोगा है सबीना फिलाल यहां पर मैं भागते बागते काफी नीचे आ गया हूं जल्दी से हम लोग चलते कि बड़ी तेज यहां पर मैंने गन मारी है और तू भी उतर जा जल्दी उतर जल्दी उतर तो चलो भी अब यह ले भाई मैंने तो और आम से होता रहा था तो चले हर अब है फिलाल फालतों की बात है नीकरनी जल्दी से अपनी वाली गाड़ी लेकर मैं निकल लेता हूं तो कि गाई सार अभीना फिलाल यहां पर मैं अपनी गाड़ी लेकर इन लोग के काफी ज़दा क्लोस पोच गया हूँ बाक यार जिस रस्ते पे मैं आया हूँ ना बस यारी एकदम बिल्कुल सही रस्ता हो मेरे साब से तो वो लोग यहां से एकदम सीधा गए हैं और इस तरफ में इतने सारे पत्तर ऐसी गिरे रहते हैं कि मैं आज पहली बार देख रहा हूँ वैसे क्या पता गिरे रहते होंगे नॉर्मली है अभी फटवर्ट से नहीं लोग सीधा हागे चलते हैं उनको ना हाईवे पर पोचने से पहले ही मैं बगड़ लूँगा ताकि और किसी को भी कोई दिक्कत ना है और इने भागने का मोखा भी ना मिले तो चलोगा है जबी ना फिलाल मैं इन लोग के काफी ज़धा क्लोस बोच चुका हूँ आप लोग को ना यहां पर नजर आ रहा होगा इनकी गाड़ी है ना मिर से पीछे हो गई है क्योंकि मैंने बीच रास्ते में दूसरा रास्ता पकड़ लिया था अब ये जो रास्ते है ना दोनों यहां पर आगे आके मिलते हैं और इसी जगा पर ना मैं इनका खेल खतम कर दूँगा तो भी जल्दी से मैं अपनी गाड़ी को आगे लेकर चलता हूँ अब बस कहीं ऐसा है ना कि ये लोग पीछे की तरफ में अपनी गाड़ी मोलने पिलाल जो अपना प्लान है ना वो बिल्कुल एकदम सही जा रहा है बस मैं अपनी गाड़ी को यहां पर पहुचा दूँ और मेरे को पता था ये गाड़ी कोई ना कोई हरकत करेगी इसका हमेशा का बटबी सी दियोगी अच्छी बात है और यार वो लोग भी काफी ज़्एदा इस जगह की के लोश भोच चुकए है अभी जल्दी से ना यहां पर मैं अपनी गाड़ी खड़ी करता हूँ प्टा फट से मेरे को यहांपर उतरना है और यार यहांपर तो काफी सारे बंदने हैं कि असंथ फाली उत्वाली गाड़े का बम लगा है तो पूरे पूरे तुम लोग यहां से बाग जाओ जाहन का खत्रां यहां पर बहुत यहां पर ब्लास्टोगा हुआ है जितने भी बहुत नीगाई साथ का यहां पर मुझ बन देटा उन तुन तौम इनकोली जितने गूली मेरी गाड़ी तो फूड़ गी और जितने बंदे थे वह भी मर गया जो में ट्राइबर है वह बच गया अभी फिलाल यहां पर एक रेसिंग टॉर्नमेंट होने वाला था अच्छा हुआ कि मेरे को इनसे बाइक मिल जाएगी बिना जल्दी से गाड़ी तक चलता हूं और वैस इसको बलास्ट भी कर दिया है तो चलो अब इना बिना किसी देरी के मैं निकल लेता हूं सिधा फ्रैंक्लिंग के बास और यहां पर जो टैर्रिस है ना वह सच्ची में इनको मारने मारने में कितना जदा टाइम लगया एक टैर्रिस लो सेंटोस में एक टैर्रिस सीक्रिट इसमें बाग की पता नहीं कहा पर कितनी प्लैनिंग चल लेते हैं कितने टाइप के बंदे थे वाई सच्ची में हालत खराब होगी इनको मारने में अभी फिलाल जितने भी रेसर से बिचारे भाग बाग के इदर आ गये हैं और इनमें से किसी एक बंदेगी वाली बाइक है कैर चोड़ो अभी न मिर को इनसे मतलब नहीं है अभी जल्दी से मैं निकलता हूँ सीधा फ्रैंक्लिन के पास चलो गाइस फाइनली मैं वापिस से पोच चिक हूँ सीधार फ्रैंक्लिन के पास और सामने की तरफ में जो मारा ट्रक है वो एक्कम सेफ खड़ा हूँ है तो कि अभी वैसे 100% नहीं कहा जा सकता है कि हम लोग टैरिस से बस सके हैं मतलब बच चुके हैं कई ऐसा नहों कि यार टैरिस अभी और आ जाए और हमें मारने लग जाए सीधा वासे तो यार अभी मिलिटरी ने हमारा बिल्कुल भी साथ नहीं दिया इस चीज में क्योंकि यार अब हमने टैरिस को मारा है और मिलिटरी को बचाया तो शाहसे इस चीज के बाद उन लोग को ये प्रूफ हो जाएगा कि हम लोग टैरिस नहीं है तो चलो गाई सबीना फिलाल हम लोग अपने ट्रक को लेकर उसी जगा पर पोच चुके हैं जहां पर हम लोग पहले आया थे दुछे लोगा इस फाइनली यहां पर हम सबने मिलके यह जो काम है कॉम्प्रीट कर दिया और शाय से अब जो मिलिटरी करनल है वो ट्रैवर को छोड़ देगा तो बीना बिना किसी देरी के मिलिटरी करनल के पास चलते हैं वैसा है मेरे सबसे आज हम लोग उसके पास नहीं है मर गई है क्योंकि आप लोग को पता होगा कि जो टेर इसका में बोस है वो अभी भी जिंदा है वह टर जो प्रेजिडेंट है उसको थो उपने बचा लिए यानि जो इनका मिशन था जो इनका प्लान था वह उमनें फेल कर दिया है जितने बंदे उन्हें मारने जा रहे उन सब को यहां पर हमने बीच रास्ते में खतम कर दिया है वहाग थोड़ी दिर में मोसम इतना बदल गया क्या बता हूँ फिलाल यह जो गाड़ी है काफी जादा वड़ी है खैर जोड़ो जोड़ो जोड़ी से मैं अपनी गाड़ी को लेकर चलता हूं हाई वे पर और के अपकमिंग एपिसोड का एक ट्रेलर एक दिन पहली इंस्टाग्राम पर डालने वाला हूं तो जलती सी जाओं इंस्टाग्राम पर फोलो कर लो तो चलो गाइस मिलते हैं के लिए वीडियो में गुडबाई